परिचय चात्रो, हाज हम जयव प्रद्दोकी की और इसके प्रक्रमों को जानेंगे, क्या कोई शब्द जयव प्रद्दोकी की को परिभाशित कर सकता है? हाँ सेर, सेर ये एक प्रोद्दुकिकी है जिसका उप्योग उत्पादों को रूपांतरित करने और मानजीवन है तू उन्हें उप्योगी बनाने के लिए किया जाता है बहुत अच्छे, वे प्राक्रब क्या हैं जिनने हम जह प्रोद्दुकिकी में शामिल करते हैं सेर, इसमें कृत्रिम डियने का निर्मान शामिल है सही कहा डियने का क्यार्थ है सेर, डि आक्सी रिबोन यूगलिक अमल सही कहा तो आव इस पार्ट में हम जह प्रोद्दुकिकी के सिध्धान्त और प्राक्रबों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे उद्देश इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जैव प्रोद्दुकिकी के सिध्धान्तों का वड़न करना एक क्रित्रिम पुनर योगच डियने आणू के निर्मान का वड़न करना पुनर योगच डियने प्रद्दुकिकी के साधनों का वड़न करना DNA खंड के प्रतक करण एवं विलिगन की चर्चा करणा, क्लोनिंग संभाहक का वाड़न करणा, पुनर योगच DNA प्रध्योकी की के प्रकर्मों का वड़न करणा. जैव प्रध्योकी की के सिध्धान्त जैव प्रध्योकी की एक तकनीक है जिसमें उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जंतों में सुधार करने के लिए या विशिष्ट उप्योक है तूँ सुख्ष्म जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप् आनुवन्शिक इंजिनिरिंग, आनुवन्शिक पदार्थ की प्रक्रिती को बदलने की तक्नीक और या आनुवन्शिक पदार्थ को अन्य पर पोशी जीवों में प्रवेश करा कर इसके समलक्षणी में परिवर्थन करना। जय प्रद्धोकी की उत्पादों के निर्मान के लिए प्रोगाणूं रहित दशाओं में केवल वान्शित सूक्ष्मों या कोशिकाओं की अधिक संक्या में व्रिध्धी और गुणन को सुगम बनानी की तक्नीक। आनुवन्शिक इंजिनिरिंग के सिध्धांतों का विकास। संकरण उत्पादों में सुधार के लिए पाधप्रजनन और जंदू प्रजनन में उप्योग की जाने वाली पारम परिक्विदी है। इसमें प्राया वांशित जीन के साथ साथ अवांशित जीन का समावेश भी हो जाता है। संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए आनुवन्शिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज डियने विक्सित किया जा सकता है। विजातिय डियने या क्रेत्रिम डियने से जुड़ा परपोशी डियने पुनर योगज डियने कहलाता है। प्रतीक्रिती का मूल डियने का अनुक्रम हैं, जिस स्थान पर प्रतीक्रितियन या एक गुंसूत्र प्लाजमिट या वाइरस पर शुरू होता है। जिवाणूं प्लाजमिट तथा छोटे वाइरसों सहित छोटे डियने के लिए एकल मूल ही परियाप्त है। बड़े डियने में अनेक मूल होते हैं और डियने प्रती कृतियन उन सभी मूलों पर शुरू होता है। कृतरिम पुनर योगज डियने अनूं का निर्मान। जब विजातिय डियने प्रती कृति के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में डियने प्रती कृति एवं गुणित हो सकते हैं। ये डियने क्लोनिंग कहलाता है। कृतरिम पुनर योगज डियने का निर्मान। प्लास्मिट अतिरिक्त गुण सूत्र डियने हैं जो एक जिवानों से दूसरे जिवानों तक जीन या डियने इस्थनांत्रित कर सकते हैं। वे साल मोनेला टाइफी मूरियम के प्लास्मिट से प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन को प्रती बंधन एंजाइम्स दौरा काट कर अलग करते हैं। प्रिथक जीन, डियने, लिगेज एंजाइम दौरा प्लास्मिट से जुड़ा हुआ था। ये पुनर योगज डियने पात्रे बनाता है जो प्रयोगशाला की दशाएं हैं। इस पुनर योगज डियने को सालमोनेला से काफी मिलते जुलते इशारी किया कोलाई जीवाणों में इस्थानांत रित किया जाता है। प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन इकोलाई में प्रती कृती बना सकते हैं और बहुप्रितियां बनती हैं। ये जीन क्लोनिंग कहलाता है। जीव के अनुवन्शिक रूपांतर में निम्न चरण होते हैं। वांशित जीन युक्त डियने की पहचान। जीनित जीन का परपूशी में इस्थानांतरण। इस्थानांतरित डियने को परपूशी में सरक्षित रखना तथा उसकी संतती में इस्थानांतरित करना है। पुनर योगज डियने तक्नी के साधन। प्रतीबंधन एंजाईम प्रतीबंधन एंजाईम नुउकलिएज घहलाने वाले एंजाईमों के वर्ग बे आते हैं ये एंजाईम डीने दूई कुंडेलिनी को विशिश्ट अनुक्रम पर काड़ सकते हैं ये दो प्रकार के होते हैं एक्सो नूक्लिएज, एंडो नूक्लिएज, एक्सो नूक्लिएज, ये एंजाइम DNA के सिरों से निकलो टाइट को अलग करते हैं, एंडो नूक्लिएज, ये DNA के भीतर विशिस्ट इस्थलों पर काटते हैं, ये एंजाइम DNA में पैलिंड्रोमिक, ये एंजाइम DNA में पेलीन्ट्रोमिक नुक्लियोटाइट अनुक्रम कहलाने वाले विशिस्ट अनुक्रमों की पहचान करते हैं। दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है। झाले विशिस्ट अनुक्रम करते हैं। प्रति बंधन एंडो नुक्लियेज एंजाइम की क्रियात्वारा पुनर योगज डिने के निर्माण में चरण। कुछ जीवानों में प्रति बंधन एंजाइम प्राकृतिक रूप से पाय जाते हैं। और विशाणों के वृत्थ रक्षा तंत्र के रूप में कारे करते हैं। प्रतिक प्रति बंधन एंजाइम एक विशिष्ट इस्थल यानी पहचान इस्थल पर कारता है। जहां निकलियोटाइट्स का एक विशिष्ट अनुकरम पाय जाता है। प्रति बंधन एंजाइम ECO-R1 में निम्निक पहचान इस्थल होते हैं। जी ए ए टी टी सी, सी टी टी ए ए जी इसकारत है कि ECO-R1 इस अनुकरम में केवल जी और ए के बीच काटेगा। चरण एक, ECO-R1 के लिए पहचान इस्थल युक्त DNA का एक खंड नीचे दिया गया है। चरण दो, ECO-R1 DNA लड़ी को पहचान इस्थल पर काटता है। जी और E के बीच, चरण तीन, DNA लड़ी विखंडित हो जाती है। इससे खुले निकलियोटाइट्स या चिपचिपे छोर वाले DNA खंड उत्पन होते हैं। अन्य प्रतिबंधन एंजाइम उधारन के लिए हिंड दो में सीध में काटता है और बंद निकलियोटाइट वाले DNA खंड उत्पन करता है। ये खंड अनासंजी स्रे कहलाते हैं। चिपचिपे स्रे और अनासंजी स्रे एक अन्य DNA एंजाइम लिगेज द्वारा बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में आपस में जोड़े सकते हैं। DNA लिगेज, DNA की मरमद और प्रती कृतियन में शामिल होते हैं। लिगेज का कारे बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में DNA खंडों को पुना जोड़ना है। DNA खंड चार युक्म रेखन का उप्योग करके आपस में जोड़ जाते हैं। DNA के एक खंड के खुले नुकलियोटाइट्स दूसरे DNA खंड के लिए चार युक्म द्वारा आकशित किये जाते हैं। खंड एंजाइम DNA लिकेज द्वारा जुड़े होते हैं जो खंडों को उनकी शरकरा फास्वेट रिड़ पर जूड़ते हैं। यदि DNA खंड अलग अलग सरोतों से है तो पुनर योजन DNA उत्पन होता है। DNA का उत्पादन पुनर योगज DNA का उत्पादन प्रती बंधन एंजाइम E को प्रीज के क्रिया के परिड़ाम सरूप होता है। और बंधन को निम्नलिकित आरेक में दर्शाया गया है। एंजाइम दोनों DNA को समान आमाप पर काटता है। उसके बाद दोनों DNA खंडों को चिपचिपे सिरों पर जोड़ा जा सकता है। और इसके फल सरूप पुनर योगज DNA बनता है। DNA खंड का प्रितक करण एवं विलकन DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रोफॉरेसिस यानी व्यद्ध कण संचरन का उप्योग करके अलक किया सकता है। विभिन आकार वाले अणों को सरंद्री, स्पंज जैसे मैट्रिक्स में अलग करने के लिए इलेक्ट्रो फॉरेसिस में विद्ध धारा का उप्योग किया जाता है। बड़े अणों की तुल्ला में छोटे अणों जेल रंद्रों से बहुत आसानी से गती करते हैं। फिल शाप्र, जू सैंब्रुक और बिल सागडेन ने अत्यदेक्षुद सबुद्रिय घास से बने एकारोज जैल का उप्योग करके डिने एलेक्टो फॉरोसिस टक्नीक विक्सित की है। जैल को विद्ध प्रवाहित होने वाले लवन फिलियन से भरे टैंक में डुबोया जा प्रिपेट का उप्योग करके डिने प्रतिदर्ष को एकारोज जेल में बने इस्थानों में लाता जाता है। डिने प्रतिदर्ष रंग हीन होते हैं लेकिन शोत करता नीले रंग की ट्रेकिंग डाइ मिलाते हैं। इससे प्रतिदर्शुक को लादना और जेल से होकर डिने प्रवासन को आखों द्वारा देखना आसान हो जाता है। डिने रीड में सित फास्वेट समू रनात्मक आविशित आक्सिजन लेकर डिने अड़ों को पूरी तरह से रन आविशित कर देते हैं। विद्धारा में रनात्मक आविशित डिने इलेक्ट्रोफोरिसिस कक्ष के धनात्मक ध्रव की ओर चले जाते हैं। डिने अड़ों एकरोज मेट्रिक्स के रन्द्रों की रेप्टेशन, रेप्टाइल जैसे सप्र की तरह की क्रिया द्वारा जेल से होकर इस्थानांत्रित होते हैं। दिये गए समय में छोटे डिने खंड बड़े खंडों की तुल्ला में तेजी से गती करते हैं और अधिक दूर तक जाते हैं। इस तरह डिने खंड एक एकरोज जेल में आहमाप अनुसार अलग अलग किये जा सकते हैं। क्लोनिक समवाहक एक डिने अणू जो विजातिये डिने को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है। जीवानू कोशिका के भीतर प्रतिक्रिती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है। और विजातिये डिने क्लोनिक समवाहक कहलाता है। क्लोनिंग सम्वाहक प्रतिबंधन एनचायमों के लिए अगले महतपून साधन हैו. सामाने क्लोनिंग सम्वाहक प्लाजमिट और जीवाण भुजी है. एक सम्वाहक में क्लोनिंग को आसान करने के लिए निम्न विशेशताओं की आविशक्ता होती है. प्रतीकृतियन की उत्पत्ति यानी मूल यह एक अनुक्रम है जहां से प्रतीकृतियन की शुरुवात होती है और DNA का कोई भी टुकड़ा जब इस अनुक्रम से जुड़ जाता है तो अगली कोशिकाओं में प्रतीकृतियन कर सकता है वरण योग के चिन्हक मूल ओरी के साथ समवाह को वरण योग के चिन्हक की भी आविशक्ता होती है जो रुपान तरजों और अरुपान तरजों की पहचान करने में सहयता करते हैं उधानों के लिए एमपिसिलेन, क्लोरेमफेनिकृल, टेट्रसाइक्लिनादी जैसे प्रती जहविकों के प्रती प्रतिरोध ग्रोडित करने वाले जीनों का वरण योग के चिन्हकों के रूप में उप्योग किया जाता है रूपान तरण ये एक प्रक्रिया है जिसके दोरा एक डिने खंड को परपोशी जीवाणों में प्रवेश कराय जाता है क्लोनिंग संभाहक क्लोनिंग स्थल ये वे स्थल है जहां पर विजाती ये टिये ने जुड़ता है निवेशी निश्क्रियेता प्रती जैविक प्रतिरोथी चीन का उप्योग करके पुनर योगजों का चयन करना एक जटिल प्रक्रिया है इसलिए एक वैकल्पिक विधी विक्सित की गई है इसमें रुपान तरजों, पुनरयोग्जों और आपुनरयोग्जों की पहचान क्रियाधार की उपस्तिती में रंग उतपन करने की उनकी शमधा के आधार पर की जाती है। इसमें एक पुनर योगज डीने को एक लेक्टो साइजिस एंजाइम के अनुक्रम में प्रवेश कराय जाता है, जिसके भल सवरूप एंजाइम निश्क्रिये हो जाते हैं और इसे निवेशी निश्क्रियता कहते हैं। इसलिए इस प्रकार के जिवानों द्वारा नीला रंग नहीं प्रदान किया जाएगा, आप उनर योगज नीला रंग प्रदान करेंगे। इस प्रकार के जिवानों के जिवानों के जीन को अनेक पौधों में इस्थानांतरित करने के लिए किया जा सकता है। जन्तों में पश्च विशाणूं परपोशी कोशिकाओं को संबंधित कोशिकाओं में रुपांतरित करने के लिए अपने डिने को परपोशी कोशिकां में इस्थानांतरित कर सकता है। इसलिए पश्च विशाणूं का एक समवाहक की रूप में उप्योग किया जाता है। यदि हानेकारक डिने को अभिरुची के जीन द्वारा बदला जा सकता है। सक्षम आति थे यानि पुनर योगज डिने के साथ रुपांतरण हे तू। डिने जल रागी अड़ों होते हैं। इसलिए इसे कोशिका जिल्ली से होकर गुजारने के लिए कोशिका को केल्शियम जैसे दुई संयोजन धनायन की विशिष्ट सांदरता के साथ संसाधित किया जाता है। ऐसी कोशिकाओं को पहले पुनर योगज डिने के साथ बर्फ पर रखा जाता है। तब पुनर योगज डिने को उन कोशिकाओं में बल पूर्वक प्रवेश कराय जाता है। इसके बाद उन्हें थोड़े समय के लिए 42 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है और पुना इसे वापस बर्फ पर रखा जाता है विजातिये DNA को प्रवेश कराने की अन्यविधिया सूख्ष्म अंतक्षिपन और बायोलिस्टिक या जीनकन है पुनर योगज के प्राक्रम पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं जैसे अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रतक्करण DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रवा संसाधन अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रतक्करण प्रती बंधन एंजाइम की क्रिया के लिए DNA को शुद्ध रूप में प्राप्त किया जाहिए ये लाइसोजाइम, सेलिलोईज, काइटिनेज जैसे एंजाइमों से जीवाणों कोशिकाओं को संसाधित करके किया जाता है DNA हिस्टोन, प्रोटीन और RNA के साथ गुंधे रहते हैं RNA को रिबान यूकलेज से उपचारित करके, जबकि प्रोटीन को प्रोटी एस से उपचारित करके अलग किया जाता है अन्ने अणों को उचिद उपचार द्वारा अलग किया जाता है और अनंत गुत्वा दुरुद्शीतित एथेनॉल मिलाने से शोधित DNA अवक्षेपित हो जाता है DNA को विशिष्ट स्थलों पर काटना शोधित अणों को इस्टतम परिस्थितियों में रखने पर प्रती बंधन एंजाइम का उप्योग किया जाता है प्रती बंधन एंजाइम की पृत्धी जाँचने के लिए पाचन एक अरोज जेल इलेक्ट्रोफोरिसिस का उप्योग किया जाता है पुनर योकज डियेने तैयार करने के लिए स्रोत डियेने से काटा गया अभिरुची का जीन तथा खाली जगा के साथ कटे हुए समवाह को मिश्रित किया जाता है और लिकेज मिलाया जाता है पुनर योकज डियेने प्रोध्योग की के प्रक्रम PCR का उप्योग करके अपिरुची के जीन का प्रवर्धन Polymrage, श्रिंखला अभिक्रिया यानी PCR विशिष्ट DNA अनुक्रमों का घातां की प्रवर्धन प्रतान करती है PCR के लिए आवशक है DNA Template कोई भी स्रोत जिसमें एक या अधिक लक्षित DNA अड़ों होते हैं प्रवर्धित किये जाते हैं उप्क्रमक, समान G+, C, सामगरी के साथ साथ लगभग 10-18 निकलियोटाइट्स के रसाइनिक संशलेशित अल्प निकलोटाइट का युग्म उप्क्रमकों के रूप में कारे करता है जो एक दूसरे के प्रती सीधे DNA संशलेशित करते हैं एंजाइम सामाने रूप से उप्योग किये जाने वाले दो एंजाइम हैं टैक पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज ये 95 डिग्री सेल्सियस पर एक से दो मिनट तक बचे रह सकते हैं इस तकनीक में तीन चरण शामिल हैं एक विक्रिती करण लक्षित DNA का गलन दूई लड़िये DNA से इसकी पूरक लड़ियों को प्रतक करने के लिए उच्च तापमान यानी 15 सिकंड के लिए 95 डिग्री सेल्सियस का उप्योग करके इसे विक्रित किया जाता है DNA संशलेशन के लिए प्रतेक प्रतक एक लड़िये DNA टेंफलेट के रूप में कारी करता है दो उपक्रामक तापनुशीलन विक्रित DNA लड़ियों के लिए दो अल्प निकलियोटाइड उपक्रामों को का तापनुशीलन अतरिक्त उपक्रामक मिलाकर और 60 सेकंड के लिए लगभग 68 डिग्री सेल्सियस तापमान कम करके किया जा सकता है उपक्रामक हाइडोजन बंध बनाते हैं जो DNA अनुक्रामक के दोनों सिरों पर DNA का तापनुशीलन करता है तीन उपक्रामकों का विस्तार बहुलकी करण DNA पॉलिमरेज उपक्रामकों को बढ़ाने के लिए उपक्रामक की बहुली की करण प्रक्रिया की शिरुवात करता है जिसके परिणाम सरूप लक्षित DNA अनुक्रम की प्रतियों का संशलेशन होता है उप्योग की जाने वाले दो एंजाइम टेक, पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज है पुनर योगज DNA प्रद्योगी की के प्राक्रम परपोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन यदि पुनर योगज DNA को जिसमें प्रती जविक M.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P जीन अभिव्यक्ति द्वारा वांचित प्रोटीन उत्पन्ने करने के लिए प्राया गुनित हो जाता है। प्राया विलोड़न प्रकार के बायोरेक्टर का उप्योग किया जाता है जो समानिता बेलनाकार होते हैं या जिनके आधार घुमाओदार होते हैं। विलोड़न प्रकार के बायोरेक्टर में उप्लब्धता वा उसके मिश्रण का काम करते हैं। विकल्पता हवा पुलबले के रूप में बायोरेक्टर में भेजी जा सकती है। एक बायोरेक्टर में निम्न घटक होते हैं। एक प्रक्षोभग तंत्र, ओक्सीजन प्रदाय तंत्र, जाग नियंत्रन तंत्र, तापक्रम नियंत्रन तंत्र, पीच नियंत्रन तंत्र और प्रतिचयन प्रद्वार। पुनर योगज डिने प्रद्योकिकी के प्राक्रम अनुप्रवाह संसाधन इसमें प्रथक करण वाश्योधन शामिल है इसे सामोहिक रूप से अनुप्रवाह संसाधन कहते हैं औशदी के मामले में ऐसे संरूपन को जो किसी ये परीक्षन से गुजारते हैं अनुप्रवाह संसाधन प्रत्यक उत्पात के लिए भिन भिन होता है क्या आप जानते हैं आनुवंशिक रोगों से नवजाद शिश्यों की वृत्यों के बारे में पहले से डॉक्टरों को ये पता किस के लिए कौन दूशी है चल जाता है अब वैग्यानिकों ने नियमित चिकिसा दिखभाल के लिए जीन मैपिंग के करीब पहुँचकर एक सब्ता के बजाए कुछी दिनों में उन शिश्यों के डिएने के कुछ लेखन का एक तरीका खोज लिया है सिर्फ पचास घंटों में हम नवजाद शिश्यों के जीनों का विकोडन और व्याख्या कर सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में तोहरा है जयव प्रोध्दुकी की एक तकनीक है जिसमे उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए या विशिस्ट उप्योग हे तो सूख्ष में जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप्योग किया जाता है संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए अनुवन्शिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज DNA विक्सित किया जा सकता है जब विजातिये DNA प्रतिकृती के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में DNA प्रतिकृती वागुनित हो सकते हैं ये DNA क्लोनिंग कहलाता है प्रति जैविक प्रतिरोधी जीन इकोलाई में प्रतिकृती बना सकते हैं और बहु प्रतियां बनती हैं ये जीन क्लोनिंग कहलाता है प्रति बंधन एंजाइम DNA दुई कुंडलिनी को विशिष्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं पुनर योगज DNA प्रति बंधन एंजाइम को पुनर योगज DNA प्रति बंधन एंजाइम एको आरवन और बंधन की क्रियाद्वारा उत्पन्य किये जा सकते हैं DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानि वेदुध कन संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है प्रति कोशिका में ले जाता है, जीवानों कोशिका के भीतर प्रतिक्रिती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्य करता है और विजाति ये DNA क्लोनिंग सवहग कहलाता है पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं अनुवन्शिक पदार्थ का प्रतिक्रण अनुवन्शिक पदार्थ यानि DNA का प्रतिक्रण DNA को विशिस्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभीरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशिक कोश का जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रव संसाधन